हेलो, तो क्या हाल चाल है सब लोगों के। वीकली टेस्ट थ्री और फुल लेंथ टेस्ट एट आप लोगों ने दिया होगा और होपफुली आपके अच्छे नंबर आए होंगे। अगर आपके मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे हैं वीकली टेस्ट में तो तो आपको WEEKLY TARGETS अच्छे से करने हैं, ठीक है। लेकिन फुल लेंथ टेस्ट में अगर मार्क्स नहीं आ रहे हैं तो आपकी उसके लिए डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। आपकी पढ़ाई इसका मतलब पीछे है और आपके पास अभी टाइम है, आप कवर कर सकते हैं। अगर कोई अभी स्टार्टिंग से भी स्टार्ट कर रहा है, जैसे मेरे पास लगातार मैसेज आ रहे हैं कि सर अगर हम स्टार्टिंग से आज शुरू कर रहे हैं तो क्या कर सकते हैं, बिल्कुल आप कर सकते हैं। आप फ्रॉम वीक वन, वीक वन की स्ट्रेटजी से फॉलो कीजिए। वीक वन को पढ़िए, फिर वीक वन का टेस्ट दीजिए, वीक टू को पढ़िए, वीक टू का टेस्ट दीजिए, वीक थ्री को पढ़िए, वीक थ्री का टेस्ट दीजिए और फिर वीक फोर। इस तरीके से जो लोग पहले से कर जुड़े हुए हैं मेरे साथ उनको थोड़ा सा बेनिफिट है, उनको वो लगातार चल रहे हैं तो उनको वीक फोर की करनी है। पर आप अगर नए जुड़ रहे हैं तो ऑलरेडी आपको वीक वन से करना पड़ेगा, थोड़ा फास्ट उन लोगों से चलना पड़ेगा क्योंकि ऑब्वियसली आप पीछे हैं तो फास्ट तो चलना ही पड़ेगा, लेकिन आप कर सकते हैं, ठीक है। अभी टाइम है, अभी शुरुआत करके भी किया जा सकता है। और जो आगे हैं वो कोशिश कीजिए अपनी बढ़त बना के रखने की। अगर पीछे वाला तेज़ी से आ रहा है तो आपको भी इतनी तेज़ी से आगे जाना है कि वो आपको पकड़ नहीं पाए, ठीक है। तो जिनके ऑलरेडी अच्छे नंबर आ रहे हैं उनको अपनी इस बढ़त को बना के रखना है, ठीक है। किसी भी कीमत पे बढ़त खोनी नहीं है, खरगोश की तरह सोना नहीं है, ठीक है, कछुए बने रहिए। तो हम बात करते हैं वीकली टारगेट फोर की, ठीक है। WEEKLY TARGETS 4 में आपको क्या करना है, पहले ही मैं बता चुका हूं कि वीकली टारगेट अगले का मतलब ये नहीं होता कि पिछला नहीं आएगा, वो भी आ सकता है, उसका भी रिवीजन आपको साथ के साथ करते चलना है। कोर्स को क्यूमुलेटिव लेके चलना है, ठीक है, अलग अलग नहीं है, पूरा कोर्स क्यूमुलेटिव है, एक साथ है। तो अभी तक हमने जनरल साइंस में सिक्स सेवन्थ एट्थ की एनसीईआरटी की थी, ठीक है। नाइन्थ की एनसीईआरटी भी आप इस बार कर लीजिए, <clears throat> ninth class NCERT general science के लिए। करंट अफेयर्स के लिए दो दो महीने हम लोग पीछे चल रहे हैं, तो अभी तक आपने नवंबर दिसंबर और सितंबर अक्टूबर तक किया था पिछली बार, तो इस बार आप जुलाई अगस्त 2020 कर लीजिए, ठीक है, जुलाई अगस्त 2020। और इसमें कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने होते हैं करंट अफेयर्स में, ये तो आपको पता ही होगा। हमको पढ़ना होता है इकोनॉमिक, ठीक है, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, पॉलिटी से रिलेटेड, साइंस एंड टेक और गवर्नमेंट स्कीम्स, ठीक है। ये सारे पोर्शन हमको कवर करने होते हैं करंट अफेयर्स में, ठीक है। कल्चरल और एनवायरनमेंट, इनसे कोई संबंध नहीं है। बाकी सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड कोई भी गवर्नमेंट स्कीम है या फिर आपके इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है, पॉलिटी से रिलेटेड है, कोई अवार्ड है, नेशनल अवार्ड, तो वो सब हम करते हैं, ठीक है। इसके बाद में पॉलिटी में आपने अभी तक, हमने थोड़ा आगे से शुरुआत करी, फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी, और प्रियम्बल सिटीजनशिप यहाँ तक मैंने आपको बोला था। अभी आप जो फर्स्ट थ्री चैप्टर हैं, थोड़ा सा शुरू में आ जाइए। फर्स्ट थ्री चैप्टर्स हैं जो लक्ष्मीकांत के, उसमें जो हमारे काम का है, ठीक है, जैसे जो आज़ादी के पहले के 1919 के, 1909 के जो भी रेगुलेटिंग एक्ट्स हैं, ठीक है, Morley Minto reforms, Montagu Chelmsford reforms, इसके बाद में 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उसके बाद में कंस्टिट्यूएंट असेंबली, ठीक है, संविधान कैसे बना। तो हमारे जो फर्स्ट थ्री चैप्टर्स हैं पॉलिटी के, वो आप कर लीजिए इस वीक के लिए, ठीक है। उसमें कंस्टिट्यूएंट असेंबली इंपॉर्टेंट है, कैसे बनी, संविधान कैसे बना, तो वो सब चीज़ आप आज़ादी के पहले से लेके एक तरीके से कवर कर लीजिए। आपका हिस्ट्री में भी आएगा, पॉलिटी में भी आएगा, लेकिन पॉलिटी में लक्ष्मीकांत से आपको फर्स्ट थ्री चैप्टर्स कवर करने हैं इस वीक के लिए। इसके बाद बात करें हिस्ट्री की, तो हिस्ट्री में 1919 तक हम आए हैं, उसके आगे आप बढ़ जाइए, जो आपकी क्रोनोलॉजिकल हिस्ट्री चल रही है उससे रिलेटेड उसमें न्यूज़पेपर भी आ सकता है, बुक्स भी आ सकती है, ठीक है, कुछ भी जो उस टाइम फ्रेम में रहेगा। 1932 तक का टाइम फ्रेम मैं आपको दे रहा हूँ। 1932 आपकी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस और पूना पैक्ट, ठीक है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, ये सब यहाँ तक 1932 तक का आप पूरा सिनेरियो कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद में हम बात करें, बता चुका हूँ मैं कि इससे रिलेटेड अगर बुक्स भी होगी वो भी आएगी, इससे रिलेटेड आपका आ, कुछ भी न्यूज़पेपर होगा, इस पीरियड में जो कुछ होगा वो सब आएगा, ठीक है, टेस्ट में। इसके बाद में बात करें अकाउंटिंग प्रिंसिपल की, तो अकाउंटिंग प्रिंसिपल में इलेवंथ की जो फर्स्ट बुक है वो लगभग ख़त्म हो रही है, रिजर्व्स तक हमने कर लिया है, रिजर्व्स का बचा हुआ पोर्शन मुझे पढ़ाना है, बाकी रिजर्व्स तक टेस्ट में आ गया है। इसके बाद में bills of exchange first book का लास्ट चैप्टर है, और जो सेकंड बुक के फर्स्ट दो चैप्टर हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स वन और टू, क्योंकि वो इंटरकनेक्टेड हैं, ठीक है, तो वो दोनों चैप्टर और bills of exchange first book का लास्ट चैप्टर, तो तीन चैप्टर्स आपको करने हैं अकाउंटिंग प्रिंसिपल के, बिल्स ऑफ एक्सचेंज और financial statements one, financial statements two, ये तीनों चैप्टर आपको करने हैं इस वीक, ठीक है। पहले का एज it is है, इलेवंथ की पूरी N C E R T one book हो गई इस बार का मिला के, और सेकंड के दो चैप्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट वन और टू, ठीक है, और बिल ऑफ एक्सचेंज इस वीक के लिए। इसके बाद बात करें इंडस्ट्रियल रिलेशन की, तो इंडस्ट्रियल रिलेशन में आप कॉन्स्टिट्यूशनल वाला जो पार्ट है इंडस्ट्रियल रिलेशन का वो इस बार कीजिए। अभी तक आप ट्रेड यूनियन से संबंधित जितनी थ्योरीज हैं, उसके पर्सपेक्टिव्स हैं, उस पर कौन कौन से टाइप हैं, वो सब आप कर चुके हैं, ठीक है। ट्रेड यूनियंस के टाइप अगर नहीं किए आपने तो इस बार कर लीजिए। रॉबर्ट हुक्सी के हिसाब से कौन से टाइप हैं, फंक्शनल क्लासिफिकेशन क्या है, या फिर अलग अलग थ्योरी जो ट्रेड यूनियंस के लिए दी गई, जो मैंने फर्स्ट वीक में बोला था, उसमें से कुछ बचा हुआ है वो कर लीजिए। और इस वीक स्पेशली आपको कॉन्स्टिट्यूशनल पार्ट करना है, किसका, इंडस्ट्रियल रिलेशन का। इंडस्ट्रियल रिलेशन के कॉन्स्टिट्यूशन पार्ट का मतलब क्या होता है, डीपीएसपी कौन से हैं जो इससे रिलेटेड हैं, फंडामेंटल राइट्स कौन से हैं जो इंडस्ट्रियल रिलेशन से रिलेटेड हैं, प्रियम्बल में इससे रिलेटेड क्या है, ठीक है, हमारे संविधान में इससे रिलेटेड क्या है, कंकरेंट सूची, यूनियन लिस्ट, ठीक है। तो ये सारी जो लिस्ट हैं ये आती हैं डीपीएसपी, एफआर जो भी इससे रिलेटेड है, प्रियम्बल, इंडस्ट्रियल रिलेशन से लेकर संविधान में जितना कुछ है वो कॉन्स्टिट्यूशनल पार्ट बनाता है इस सब्जेक्ट का। और इसमें आपको पता है दो से तीन क्वेश्चन आते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल पार्ट से, तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल पार्ट आपको कवर करना है लक्ष्मीकांत बुक से, ठीक है, इंडस्ट्रियल रिलेशन का। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल पार्ट में आप, मैं आपको बता चुका हूँ कि फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी, प्रियम्बल, जिससे भी रिलेटेड जो चीज़ें इंडस्ट्रियल रिलेशन से संबंधित वो आती है। अगर फिर भी आपको नहीं समझ आ रहा कि कॉन्स्टिट्यूशनल पार्ट क्या है इंडस्ट्रियल रिलेशन सब्जेक्ट का, तो जो मेरा फर्स्ट एक लेक्चर है इंडस्ट्रियल रिलेशन की प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा, वो कॉन्स्टिट्यूशनल पार्ट पे है, उसको देख के आप समझ सकते हैं और उससे भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल पार्ट आपको कवर करना है इंडस्ट्रियल रिलेशन का इस वीक के लिए। अभी तक चारों कोड हमारे हो चुके हैं और ट्रेड यूनियन से रिलेटेड थ्योरी टाइप सब हो चुका है, ठीक है, तो इनसे भी आ सकता है। इसके बाद में हम बात करें इकोनॉमिक्स की, तो इकोनॉमिक्स में अभी तक आपने first chapter, second chapter, third chapter यानी national income accounting, money and banking और इंट्रोडक्शन ये किया था। इसके बाद जो अगला चैप्टर इसका इनकम डिटर्मिनेशन, वो भी आप कर लीजिए। तो आपके मैक्रो इकोनॉमिक्स के फर्स्ट के चार चैप्टर, तीन पहले पिछले वीक हो चुके हैं, एक चैप्टर इस वीक में मैं ऐड कर रहा हूँ इनकम डिटर्मिनेशन, यानी national income, money and banking और इनकम डिटर्मिनेशन, ये तीनों चैप्टर आपके कवर होने चाहिए इस वीक के टेस्ट के लिए। इसके बाद हम बात करें मैथ्स की, तो मैथ्स में अभी तक आप परसेंटेज से रिलेटेड पूरा कर चुके हैं। उसके बाद में discount, partnership, average, time and work और पाइप एंड सिस्टम, ये पिछले वीक का था। इस बार आपको समय, दूरी, दौड़ और ट्रेन, ठीक है, समय, दूरी, दौड़, टाइम <clears throat> टाइम डिस्टेंस, रेस और इसके बाद में जो ट्रेन से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं ये सब आप कवर कर लीजिए, ठीक है। तो इतना आपको करना है मैथ्स के लिए। इसके बाद बात करें इंग्लिश की, तो इंग्लिश में synonym, antonym, phrasal verb, idiom phrases, one word, ये सब आपका ऑलरेडी चल रहा है। इसमें क्वेश्चन टैग आप सिर्फ एक ऐड कर लीजिए, इससे इंग्लिश का आपका पूरा पोर्शन हो जाएगा, ठीक है। बाकी जो बचेगा एरर्स एक बचेंगी, ठीक है, तो क्वेश्चन टैग इस बार आप ऐड कर लीजिए इस इंग्लिश के पोर्शन में, ठीक है। इसके बाद में रीजनिंग में सिलॉक्स आपको करने हैं, रीजनिंग के भी क्वेश्चन रहेंगे और कंप्यूटर एक दो क्वेश्चन जैसे रहते हैं वैसे रहेंगे। तो इस तरीके से आपका इस बार पेपर बनेगा। वीकली टारगेट का साइंस में आपको नाइन्थ एनसीईआरटी ऐड करनी है, करंट अफेयर्स जुलाई अगस्त के, पॉलिटी के फर्स्ट थ्री चैप्टर्स, ठीक है, constituent assembly, making of the constitution, history में 1932 तक round table conference, Poona pact, यहाँ तक आपको करना है। अकाउंटिंग प्रिंसिपल में आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट वन, टू और बिल्स ऑफ एक्सचेंज। इसके बाद में इकोनॉमिक्स में income determination fourth chapter, maths में समय, दूरी, दौड़ और ट्रेन, ठीक है, टाइम डिस्टेंस और ट्रेन।
इसके बाद में इंग्लिश में क्वेश्चन टैग, रीजनिंग में सिलॉक्स और कंप्यूटर एज इट इज़. तो ये आपका पोर्शन है WEEKLY TARGETS का, ठीक है। इसको कंप्लीट कीजिए सैटरडे तक, और सैटरडे को शाम को सात बजे एज इट इज़ जो आपका टेस्ट होता है। फुल लेंथ टेस्ट का टाइम चेंज होगा, वो मैं आपको बता दूंगा क्या टाइम रहेगा इस बार, ठीक है। जो ये कल वाला टाइम था वो तो नहीं रहेगा। तो वीकली टारगेट टेस्ट के लिए आप लोग ये प्रिपरेशन चालू कर दीजिए। सैटरडे को शाम को पता लग जाएगा कि आपने कितना पढ़ा। तो इस तरीके से आपकी स्टडी होती जाएगी सिलसिलेवार और आपका दो महीने में लगभग कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ गुड बाय, जय हिंद। लगे रहिए और होप आप सबका सिलेक्शन हो। गुड बाय, जय हिंद।